हेलो एब्रीवन विल्कम बाग तो माई यूटूब चैनल एंटूटराइडर रवान तो आज की जो वीडियो है वो बेसिकली मॉटिफिकेशन के ऊपर है कि जो लोग आज की डेट में मॉटिफिकेशन कराते हैं बट वो अच्छे नहीं लगते हैं जैसे कि आप इस वर्टिकुलर बाइक को देख रहे हो एन वन सिक्स्टी है बट इस बंदे ने क्या करवा रखा है यहां पे 200 लिख लिखा लिया है पलसर का बैजिंग और यहां से वन सिक्स्टी की बैजिंग इन्होंने हटा दिये क्योंक मर्षिकेशन जो इसमें कर रखा है वह आप देख सकते हैं कि हॉन लगा रखा है नोंने इसमें प्रेशर जो कि इल्लींगल है दूसरी चीज के ऐन का फिल्टर का अन्जोनने ट्रिकर लगा रखा है जो की आप इसमें लगा हुआ नहीं है तर्ड बिड्च टोन का स्टिकर पूरी बाइक के हालत यार मेंटेन करनी चाहिए अगर आप बाइक ले रहे हो कोई तो आप उसको मेंटेन करो जो परसनली मुझे नहीं पसंद है किसी भी बाइक में वो यह वाइसर है जैसे हम क्या कहते हैं एंटी 15 का वाइसर है इसको पैचिंग भी एंटी 15 की है और इस बंदे ने इसको एंट 1 60 पे लगवा रखा है तो यह मुझे कुछ खास अच्छा लगता नहीं है अगर आप मौटिफिकेशन करा रहे हो तो आपको सोचना सबना चाहिए कि आपकी बाइक पर क्या अच्छा लगेगा क्या नहीं अच्छा लगेगा जो बहुत ज़रूरी चीज़े हैं वह इन्होंने नेगलेट कर दी हैं जैसे आपको इससे पीपीफ कराना चाहिए था क्योंकि सबको पता है कि एन वन सिक्स्टी और एन टुविप्टी की पेंट कुछ खास अच्छी है न इसके अलाबा पूरी बाइक में कोई भी चीज अच्छी नहीं लगी एंड एक और चीज दो इसमें मॉटिफिकेशन कराया है इस बंदे ने वह है कि आपने इसमें LED लाइट देख सकते है LED बल्ब लगा रखा है बट लाइट नहीं है यह इसमें अगर चाहते हैं थोड़ा नहीं किया इस बाइक के साथ तो इस सदा के मॉटिफिकेशन को प्लीज थोड़ा सा एवॉइट किया करिए यह बाइक की जो एक रेस है ना उसको खतम कर देती है थैंक्स लॉट पर वाचिंग मैं वीडियो थैंक्यू सो मज